दोस्तों, आज बच्चे बोले कि रोज़ रोज़ का एक जैसा नाश्ता खा खा कर हम तो हो गए हैं बोर, तो कोई अलग सा नया लुक और नया टेस्ट वाला कोई अच्छा नाश्ता होना चाहिए। तो दोस्तों, मेरे पास रखी थी ब्रेड, तो मैंने ब्रेड उठाई और पानी में इस तरह डाल कर पका रही थी। तभी बच्चे बोले, मम्मी तुम ये क्या कर रही हो, कोई इस तरह कोई ब्रेड पानी में पकाता है क्या? तो मैंने कहा, भाई अलग से तुम्हें कोई नया नाश्ता खाना है तो चुप खड़े रहो। तो मैंने इस तरह से इसमें मटर डाली, ऊपर से डाल दिया बारीक कट करके पालक, और पालक को और सब चीज़ों को मैंने इस तरह से डालकर ऊपर से डाल दिया हरी मिर्ची, थोड़ा सा डाल दिया लहसुन अदरक का पेस्ट। तो बोले बच्चे, मम्मी तुम क्या कर रही हो, समझ में मुझे नहीं आ रहा है। मैंने कहा, भाई तुम चुप होकर बैठ जाओ, जब आपको नाश्ता करना होगा ना तब मेरे पास आना और फिर नाश्ता करके बताना कि कैसा नाश्ता लग रहा है। तो दोस्तों, इसी तरह से मैंने इन सबको अच्छे से मैश करके और थोड़ा सा पका लिया है। ऊपर से डाल दी है इसमें प्याज, एक Badi pyaj को बारीक पीस में कट करके इसमें डाल दिया। आप चाहे तो चॉप करके भी डाल सकते हैं। अब इन सब चीज़ों को मुलायम होने तक हमने पका ली है। अब इसमें डाल देंगे एक बाउल भर के बेसन का, और चने का बेसन होना चाहिए, ऐसा वैसा फालतू का बेसन ना डालें। अब इसमें डाल देंगे एक बड़ी चम्मच खाने वाली चाट मसाले की, और अब इसमें डाल देंगे यहाँ पर ajwain आधी चम्मच, और यहाँ पर डालेंगे नमक स्वाद अनुसार। आप अपने हिसाब से नमक डालना, बेसन है दोस्तों, बेसन में नमक बहुत कम लगता है। और अब इसको हम इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस को कर देंगे एकदम स्लो, और स्लो गैस पर इसे पकाते रहेंगे और मिक्स करते रहेंगे। अभी अच्छा सा बैटर बनकर तैयार हो चुका है। गैस बंद करके इसे यहाँ से उतार लेंगे। अब हमने कढ़ाई में चूल्हे पर रख कर तेल गरम कर लिया है। अब इसमें हम पेड़े की सेव दे देकर इसमें हम इस तरह की एक पकौड़ी उतार लेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्ट और स्वादिष्ट लगती है और देखने में भी सुंदर लगती है। अब एक साइड से ये अच्छे से पक कर गोल्डन कलर की हो चुकी है, तो अभी इसे हम यहाँ पर पलट देंगे और आप देखिए कितना अच्छा इसमें कलर आ चुका है। तो इधर से भी हम इसमें गोल्डन कलर होने तक पका लेंगे। अब ये नाश्ता अच्छे से बनकर तैयार हो चुका है, तब यहाँ से बाहर निकाल लेंगे और सारा नाश्ता इसी तरह फ्राई कर लेंगे। लीजिए दोस्तों, नाश्ता हमारा ये बनकर तैयार हो चुका है। जब बच्चों ने ये नाश्ता किया तो सब के सब तारीफ करने लगे, इतना टेस्ट और स्वादिष्ट है। आप चाहे टमाटो केचप से या फिर इसको हरी चटनी से भी इसको सर्व कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ये recipe बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। तो दोस्तों, इतनी मेहनत की है तो एक चैनल सब्सक्राइब और वीडियो लाइक तो बनता है ना। और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं, आईडी फॉलो, वीडियो लाइक और दोस्तों में शेयर ज़रूर करना। तो दोस्तों चलते हैं, मिलते हैं अगली एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।